तो Groww एप्लीकेशन में stop loss में थोड़ा सा changes हुआ है, चलिए आपको हम बताते हैं इस वीडियो में। एग्जाम्पल के लिए हम जोमेटो का शेयर क्यों लेते हैं, इसमें हम बाय में क्लिक करेंगे। तो दोस्तों stop loss का प्रोसेस वही है, एग्जाम्पल के लिए हम आपको बता रहे हैं। यहाँ पे हम लेते हैं पाँच क्वांटिटी, ऊपर में थ्री डॉट में जब क्लिक करते हैं तो यहाँ पे एस एल ऑर्डर है, इसमें जब क्लिक करते हैं तो आपको कुछ इसी तरह का देखने को मिलेगा जो कि पहले था। इंट्राडे में क्लिक करेंगे फिर भी आपको वही देखने को मिलेगा जो कि पहले था, बट इसको हम बैक कर लेते हैं। बट क्या है दोस्तों, मान लीजिए सिंपल हम बाय में क्लिक करते हैं, फिर हम इंट्राडे में क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप, आप देख, देखने को मिलेगा आपको कि यहाँ पे stop loss का अलग से एक बटन मिल जाता है। यानी कि अगर आप इंट्राडे में बाय करते हैं, हमें लेना है पचास क्वान्टिटी, पचास चलो थर्टी क्वान्टिटी लेते हैं तो मार्केट प्राइस में अगर आप लेते हैं या फिर लिमिट भी लगा सकते हैं, लिमिट जो भी आपकी इच्छा लगा सकते हैं। उसके बाद साथ ही इसी में आप इसी ऑर्डर में stop loss भी लगा सकते हैं। यहाँ पे ऑप्शन आपको दे देता है, जैसे सिक्सटी फाइव में भी चल रहा है तो हम चाहे तो यहाँ पे सिक्सटी टू का stop loss लगा सकते हैं। तो इस तरह से दोस्तों आप stop loss इसमें लगा सकते हैं, ठीक है। चलिए सिक्सटी टू का हम stop loss लगा दिए तो आपका एक ही ऑर्डर में दोनों लग जाएगा, जो कि अभी थोड़ा सा इसमें Update आप बोल सकते हैं आया है। लेकिन इसमें एक बहुत बड़ा कमी क्या है दोस्तों कि stop loss के साथ साथ एक ही ऑर्डर में टारगेट प्राइस नहीं दिया है। इसमें होना चाहिए था कि टारगेट प्राइस भी साथ में दे देता तो अच्छा रहता है। तो फ़ायदा क्या होता है दोस्तों कि अगर आपका मान लिया टारगेट प्राइस हिट हो जाता तो फिर आपका stop loss ऑटोमेटिक कैंसिल हो जाता, और अगर आपका stop loss हिट होता टारगेट ऑटोमेटिक कैंसिल हो जाता। इस तरह से होना चाहिए था, बट खाली इसमें stop loss दिया गया, टारगेट प्राइस नहीं दिया गया, जो कि मुझे थोड़ा कमी लगा। बाकी सारा changes सब सेम है, इसको changes नहीं बोल सकते, Update बोल सकते हैं आप, ठीक है। तो वीडियो अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए आगे भी ऐसे वीडियो पाने के लिए। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद दोस्तों।